तो बात करते हैं VV, Visual Basic for Application, Visual Basic for Application VV के उपर और मैं पहले क्लिर कर देता हूँ कि जो VVA है, यह आपका VV6 नहीं है VV6 नहीं है, VV.net नहीं है, VV Studio नहीं है क्यों? क्योंकि इनकी मदद से हम क्या बनाते हैं? हम बनाते हैं एक Software, बट VV के मदद से MS Office के अंदर हम क्या बनाते हैं? Macros, Tools, इस तरह सब Tools कहा सकते हैं, यह Simple वासना में कहें कि Macros अपने आपको Excel दिया, MS Office दिया, Excel के लावा Word, Powerpoint, Outlook, Access इस सारे चीज़ों पर VV इस्तमार की जा सकती है, इन्विल्ट फीचर आपको दिया, इन्विल्ट फीचर के अलावा, इसके अलावा, आपको कोई चीज की requirement बढ़ गई, जिसके लिए Excel में कोई option नहीं है, है तो lengthy है, तो VVA के जरी आप खुझ से बना सकते हैं, Simple से बात समझ जाए, कि आप, Microsoft ने, Microsoft Excel दिया, कभी अपना काम करें, बट कुछ ऐसे काम है जो Excel में नहीं हो सकते हैं, ऐसे काम के लिए आप VVA के जरीए related tools develop करें, अब यहां पर अगला question आता है कि क्या बनाएंगे, अगर VVA एक factory है, तो product क्या क्या हो, तो product होगा macro, आएगा function, and होगा user form, अब यहां पर आगे बढ़ने से पहले, macro को एक confusion को लिए कर देते, क्योंकि मुझे mostly call आता है, कि sir मुझे macro सीखना है, चीक है, आप कुछ लोग बोलते है, कि sir मुझे VVA सीखना है, macro नहीं सीखना है, उनके जहन में एक छोटी सी confusion आ जाती है, कि macro के मतलब हुआ, जो यहां पर view के अंदर, जो record macro होता है, वो macro होता है, और जो coding करते हैं, उसको VVA करते हैं, देखे, coding के थुरू या record के थुरू हम बनाते macro ही हैं, और VVA के हैं, तो VVA का नाम है language, जो language यूज करते हैं, उस language के नाम है VVA, जो record macro होता है, या खुछ से करते हैं, दोनों के सिसमें VVA language यूज की जाती है, दोनों के सिसमें macro ही बनती है, record macro एक ऐसा feature है, जो आपके mind section को convert कर देता है, किसमें? कोड में, जैसे मैंने आपने यहां पर क्लिक किया, या कुछ type किया, तो इसका VVA language को कोड होगा, और graphical interface को convert कर देता है, आपके VVA language, translate कर देता है, अब यहां पर question आता है, कि सर, जब मेरे पास already feature है, कि मैं record करके अपना macro बना सकता हूँ, फिर सीखने का जंदिट कीवर, देखें, recording macro के जरिए, बहुत ही limited type के macro आप बना सकते हैं, तो कि record करते समय आपका range dynamic नहीं होता है, आप condition apply नहीं कर सकते हैं, आप repetition के लिए looping नहीं कर सकते हैं, आप other system के साथ connectivity नहीं कर सकते हैं, ऐसे बहुत सारे problems होते हैं, इसलिए recording macro के जरिए आप अपना report automation नहीं कर सकते हैं, इध्यान रिखें, आप बात करते हैं, इसलिए माइक्रोज, माइक्रोज होता क्या है, देखें जब कोई बहुता है, जब कोई भी code करने हैं, तो उसको macro में ही code करते हैं, मतलब कि जब आपको run करना होगा, तो यहाँ माइक्रोज लिस्ट में आपका macro जाएगा, चाहिए record किया हुँ यह यह फिर code किया हुँ, कि मैं एक file open करूँ, उसमें data copy करूँ, फिर उस data की summary create करूँ, फिर चार्ट लगाओ, दुसरे file में save करूँ, और किसी को mail करूँ, ए में पास 15 instructions है, अब एक काम मुझे बार बर करने पड़ते हैं, तो हर interaction का मौस एक्षन मुझे यहाँ पर click किया, इसका click करने का एक line code बनेगा, इसे ही, जैसे ही, जैसे हैं आपना mouse का move करेंगे, कुछ भी करेंगे, हर action का एक line of code होगा, उस line of code को हम एक macros के अंदर में डालेंगो, उसका पूरा set of line of code, एक macros का लाएगा, या फिर simple सी भाता में, भासा में समझे यह, कि macros that is autopilot, इसे plane को fly करने के लिए autopilot पे डालते हैं, autopilot क्या करता है, autopilot पे इंस्ट्रक्शन के हिसाब से plane को run करता है, fly करता है, उसी तरीके से जो instructions आप इसके अंदर line में डालेंगे, उसी हिसाब से run होगा, और आपका report त्यार करेंगे, बस रही होगा, कि जो आप manual करीजिएगा, उससे भजा टाइप फास्ट करेंगे, मतलब जो घंड़ों काम हैं, वो कुछ minute में करके आपको ले रहे, कुछ minute या कुछ seconds भी हो सकता है, इसका एक benefit होता है, और हम function की बात करें, तो कल भी बने बताया था, function एक formula होता है, क्या होता है, जिसे V look up, H look up, जो होता है, उस तरह कि खुद के formula create करेंगे, सब कुछ स्ट्रेंट करते हैं कि sir, already Excel में इतने formula हैं, तो पहले सीखे ही नहीं, और आप बोलने हो कि एक नया formula बनाओ, जो already Excel में है, जो already Excel में है, तो उसमें क्या है, कि उसमें feature जो है, fix है, उसमें feature क्या है, fix है, जिसे V look up के ही बात कर लें, तो एक तो multiple data नहीं लेगा, पहले चीज, दूसरी चीज, आपको multiple condition नहीं लेगा, repeated value में इसे एक ही को दिखाएगा, repeated value में चार बचाता हो, तीसरा देखो, ऐसा को system इसमें नहीं है, तो आप अपने हिसाब से, जो आपकी requirement है, उस हिसाब से, आप क्या करें, खुद के formula त्यार करें, जो आपकी जरूरत है, उस formula को खुद त्यार करें, वो function होता है, यूजर फॉर्म बहुत important है, यूजर फॉर्म इंटर्फेस के लिए होता है, जैसे मान लिजिए, कि अब छोटे मोटे report में तो एक आद मैक्रो बना लेंगे चल जाएगा, लेकिन आप एक report में बनाना चाहता हूं, एक monthly और product by report की, मतलब की बन्दा जैसे macro run करेगा तो उससे पूछेगा month, फिर उससे पूछेगा आपका product, अगर आप इस तरह की interface त्यार ना करें, तो क्या करना होगा, कि आपको हर city के लिए अलग-अलग macro बढ़ाने पटेंगे, लेकिर यहां पर एक user form दे देंगे, वहां पर option दे देंगे, वाई choose the month, choose the product, choose the year, and apply करते हैं, उसकी report उसकी हिसाब से बन जाएगे, एक interface, pop-up इसको कहा सकते हैं, इसने मालेजे मैंने fx पे click किया, फिजी pop-up आया, या फिर मालेजे मैंने macros भी क्लिक करते हैं, जो pop-up आता है, यहां options बटन बगरा है, इस तरह के चीज़े बनाने के लिए user form का इस्तमार करते हैं, अब question आता है, वीवी का उप्योग हम रभ करेंगे, वीवी का उप्योग दो situation है, एक repeated work, दूसरा लेंदीवर, अब मालेजे कि आपके boss ने बोला क कि बताओ कल का sales का summary क्या है, वोच ने आप एक बार मांगा है, इन future में आपसे माहिया है कि नहीं माहिया है, कोई IMT नहीं, और आपको manual बना नहीं है, तो आप क्या करेंगे, manual बना देगा, अब आप उसके लिए VVA programming करें, तो problem, क्योंकि VVA programming क्या होता है, automation के लिए होता है, पहले problem को analyze करना होता है, फिर उसकी algorithm लिखनी पड़ती है, फिर algorithm के इसाफ की programming करनी पड़ती है, फिर उस प्रोग्राम को अलग situation, अलग अलग data पे test करना पड़ता है, then finalize करना होता है कहां है, वो इस डेवलप होता है, एक छोटा सा काम के लिए जो पांस मेंदों हो सकता थ करना सही तो नहीं है, क्यों? क्योंकि ऐसा रख करेंगे, तो आपका time जागा, हाँ, अगर sock है तो उसका बात कुछ और है, लेकिन ऐसा करना ठीक नहीं है, इसलिए हम बीवी का यूज करते है, repeated one, कि ऐसा काम मेरा काम daily है कि मुझे इसको daily करता है, उस case में उसका यूज करते है, या फिर कुछ ऐसा काम हुआ, जो कि काफी ज़्यदा lengthy है, उसके लिए उसका यूज करते है, कि काफी ज़्यदा lengthy है, काफी time लगने माला है, एक ही बार आया है, लेकि इतना लेंदी है कि काफी time नहीं है, उस case में हम बीवी का यूज करते हैं, दूसरा आता किसके लिए, देखे, आप अपने लिए कर रहे हैं, तो कोई problem नहीं, जितना मर्जी उतना की, अब अगर आप कि और के लिए बीवी का यूज को ध्यान देदा, विससे मालेज़े कि सब्सक्राइब लोग कर रहें, तो आप ठीक हैं, लेकि ऐसे फाइल, जो काफी लोगो को मेल करने वाल है, पाफी लोगो को भीजने वाल, एसे फाइल माइक्रों को यूज करेंगे, त होता है जैसे आपकी फाइल को ओपिन करेगा उससे पूछेगा ना उससे पूछेगा सिकूर्टी अलर्ट करने की अब जो मैक्रों से जानते हैं जो नहीं जानते हैं जो टेक्निकर नहीं होगी उनको दीजेगा तो क्या होगा वह जैसे फाइल ओपन करेंगे तो आपको मेल और कॉल करेंगे कि आपकी फाइल पॉल्ब्लम सो लोगों में से मारें तीस लोगों को भी मैक्समल में नहीं आया तो आपको मेल और कॉल करेंगे तो प्रावलम होगी ना या फिर कई लोग क्या है कि आपके सिस्ट्राफ की जो रिपोर्ट फाइल है उसको लोग बैप पर देखते हैं कि आप माइक्रो का यूज तभी करें जब बहुत जोड़ी आप एकसल की फीचर को रखे अब उससे क्याम नहीं बना है तो लास्ट में आप वीवी इस्तिमाल करें अब हम बात करेंगे कि वीवी प्रगांविंग यूज करने से पहले हम अपने सिस्टम को कैसे प्रिपेर जड़े क्या क्या चीजे करना हो सबसे पहले तो आपको डिवलफटेब होना चाहिए कि अगर डिवलफटेम नहीं है तोसा की अंदर औस संस में की अंदर यहां टपर जारेगेका हे यहां पर आजएए लिए मेविगेशन के लिए जैसे कि आप जा सके माइक्रोज रन कर सके यहां पर बटन्स बगड़ा है वो इस्तमाल कर सके आपका इसमें चला गया है डिजाइन मोड में चला गया है तो उसको हटाना इस सब चीज़े यूच करते हैं कि देपार tag होना चाहिए दूसरा आपकी जो मात्रस जिर्टिर है उसको इनेवल करने जैसे मीन अई बिपताया कि म्सिक फोलि virus लुटा है तो उसको यहां से अनेवल करने है जहींद कीहां अगर आपके पास डॉट एक्स आया है इसका मतलब है किसी डेटा होगा इसका में नहीं करता है लेकिन अगर डॉट एक्सलेस मि आपका डेटा भी करता है और आपका और यह का रूट इसकी डॉट एक्सलेस जो की सिस्प्ट करता है डेटाप्र करी नहीं तो एक्सलेस एक्स के अलावा आपके पास अगर एक्सलेस एम एक्सलेस जैसे फाइल टाइप आ रहे हैं तो आप क्या करें अन्नों सूर्स से है तो आप अपने डिजाइन वाला जो पार्ट है करना में करना पड़ है तो अन्नेपल बीजियस नियुक्त करने के लिए आपको जाना होगा वीजिल बेसिक में यहां आपको करेंगे करेंगे कर दिजाइन मोड पर क्लिक कर दिया इसका मतलब कि अब किसी भी तरह का माइक रोड ड्राइक्टली अगर नहीं होगा जबते कि मैंने डिजाइन मोड को डी अक्टिवेट नहीं किया तब तक आप कोई भी मैक्ट रॉड नहीं कर से लिए तो सबसे पहले डिवलपर में डिजाइन मोड पर क्लिक कर दें इस तरह से लैक्टेड होगा इसका मतलब है क कि डिजाइन मोड एक्टिवेटेड है और आप अपना जो भी उपन करना करके देखें उसके बाद यहां पर यहां पर कर दीजिए उसके माद ओपिन करें कि मैंको सेटिंग को डिशेबल कर देखें आप को आप अधशियोग छो आता है यह दो चीज्य जो है आपको डेवलेफर टैप लाना माको सेक्रिट्य को अनवल करना कि दो चीजिए तो आपको एक बाद में कर दिया हो लेकिन एक चीज आपको हमेशक करने अपने फाइल को सेब करना को सी वही बात सेव करना को करने से पहले कीजिए कि मैं पास हर दिन कॉल आता है कि सर मैंने फाइल में बनाया लगाया या मैक्रो रिकॉर्ड किया इसके बाद हमने उसको सेव करके क्लोज कर दी दुबारा ओप्रिंग कर रहा हूं तो मेरा मैक्रों मिली रहा है हम उसे एक सबालों कुछ दे कि आप फाइल को डॉट एक्सलेस एक्स किसी तरह का कोड करी नहीं करता है जैसे आपने फाइल को सेव किया सारे का सारे माइक्रों क्या हो गया डिलीट हो इसलिए आपको माइक्रों को सेव करना है पहले सेव करने है जाने है और न जाने करते हैं कि आप माइक्रों के उंदर की कोडिंग करने ने से पहले ही आप इसको यस कॉमिट में सेव करते है कि उसके बाद कि आप कोडिंग सुरूर करें मतलब कि फाइल को हमेशा माइक्रो अनेवल वर्क बोक में सेख करें फिर कोडिंग आपको हमेशा ध्यां करें कि आप कोश्चन आता है कि माइक्रो कोड करेंगे का तो यहां दिखरा होगा आपको वीजल जैसी इसका सौटकट अल्ट एफ 11 होते हैं मतलब डेवलपर टैम नहीं है आपके पास तो आप अल्ट एफ 11 प्रेस करेंगे तो आपका यह आपको खुल के आए यह सामनी खुल के आ आपको पुछ करने की ज़रूरत नहीं कि अब यहां पर बात आती है कि आपको दो तीन चाहिए होगा एक दिख रहा है चाहिए इससे आपने फाइल के निविगेशन करोगे किस फाइल के अंदर हम सेब करेंगे अपना मैक्रों को इसमें करेंगे आपको चाहिए होगा अग अगरे दोनों नहीं है तो यहां वियू के अंदर यह देखिए आपको इस पर क्लिक करेंगे तो यहां कि आप अपनी प्रगामिन शुरू कर से लेकिन सीट वान यह सीट टू सीट थी या दिस वर्क बुक में प्रोग्राम करने के लिए मैं बनाया कि सब्जेक्ट और यहां पर कुछ ऐसे नाम दे लिया और यहां पर एमस्ट बॉक्स जहां पर हमने आई पीडी एक्सल स्कूर जैसे हेलो वर्ल प्रोग्राम होता है ना उसी तरह का मालगी मिनम्मर आया है माक्रो में जाकर देखिए आ गया मैं इसको रण भी खर गया अगर मैं भी सीट वर्न को डिलीट कर दूं तो मैंने को गया कोडिंग सी सीट वर्न की पूपर्टी में डाला है अब सीट वर्न का अस्तित्व नहीं रहेगा तो फिए कहां से जाए इसलिए हम अवाइट कर दूसरे करने भी होता है कि अगर ऐसा करते हैं तो दूसरे किसी आप से वर्ट नहीं कर पाएगा पर इसको कि इंसाइड में मोडूल होता है तो भी प्रोगाम करनी है आपको मोडूल में कर दो सब्सक्राइब कि पुपर्टी में सेव होते हैं दूसे चीज फाइल के साथ ही राता है और दूसरा जब भी किसी फाइल अधर अधर फाइल से या अधर सीट करते हैं वहां से डेटा लेना या कुछ करते हैं तो असानी से हो जाती है कि कैसे करें प्रोग्रामिंग के लिए सबसे पहले आपक का ऊफ्वसन है यहां भी जानके मा करेंगे न को होगे किया किया तो मार्यक्र नेंगड टिकले हो सबसे किसी तरह क्या मा करने तैस्ट इसर को फिरेला एंटकय करते ही आप के कर्यों करते ही आप एकुलिए में को क्लोग दिख जाए ग्या में तो टेस नाम का मा की अब इसके अंदर जो भी लिखना लिखेंगे लेकिन माइक्रो नेम देते समय ध्यान रखेगा कि माइक्रो नेम में किसी भी तरह का या स्पेस या स्पेशल ग्रेक्टर दॉट डाइस प्लास माइनस ऐसे चीज़े अशेप्ट नहीं करेंगे अगर आपको जरूरत है तो आप क्या करेंगे अंदर स्कूर लगा सकते हैं शिफ्ट अंदर स्कूर लेकिन अगर मैं चीज़ को करें सब्जेक्ट राज वन या नेम असेप्ट नहीं करें अगर जैसे इस माइक्रो को रण करने जाएंगे तो राज वन और लेडी आपके पास एक सिल एड्रेस है तो माइक्रो बना दो लिजिएगा बर रण ही नहीं कर पाईएगा इसलिए आप अंदर स्कूर या स्पेस लगा दीजिए राज के जबब पर आग्यू कर दीजिए ऐसा चलेगा ओके लेकिन नहां लेकिएगा इस तरह का नाम ना तीसरा है कि एक नाम के दो मैक्रो नहीं हो सकते एक नाम के दो मैक्रो विल्कुल नहीं हो सकते इसका बिल्यान आप रखिएगा आपको प्रव्लम आती है कि encoding शुरू कहां से करे देखें जैसे हमको English language में कोई sentence बोलते हैं तो mostly sentence किसे शुरू होता है noun या pronounce है उसी तरीके से आप यहां कोई भी line of code लिखिएगा वो mostly इन चारों से ही शुरू होता है application work, books seats and range इसको बोला जाता है object तो अगर माले जी जो आप line of code लिखने वाले हैं वो एक application को effect करना application Excel file को नहीं पूरी application को effect करना display alert code disable करना या cut को remote को false करना ऐसे जो part जो किसी file से नहीं application का feature रखते है तो उस case में हम application से शुरू करते हैं तो फाइल पर काम करने से फाइल को open करना फाइल क्लोज करना फाइल को save save as करना फाइल क्रियेट करना वह हमेशा workbook से होता है seat इसे seat insert करना seat delete करना seat rename करना seat hide and hide करना तो seat से होने वाले चीज़े हैं वह हम seat से सुरू करते है range जो की जैसे कि a1, v1, c1 पर जो भी कुछ होता है range जो आपका cell है किसी cell एक एक से जदा किसी cell पर कुछ होता है उससे ऐसे code code start हम return से करते है तो इस चार main object होता है आसा है कि आप लोग मेरी बात कुछ समझ रहे होंगे अनोज जी वीपक जी चंद सेकर जी समझ में आ रहे है मेरी बात कुछ confusion तो नहीं हो रहा है ना आ रहे है आ रहे है अब बारी आती है कि थोड़ी सी खुद की त्यारी करने क्यों से क्योंकि एक साथ इतना ज़्यादा प्रहाद भूंगा तो थोड़ी सी ज़्यादा हो सकती है आपके लिए क्योंकि हमारा प्रपस सिर्फ क्लास देना ही नहीं है आपको प्रहाना भी है इसलिए मैं अभी यहां पर अपनी कथा को समाथ करता हूं और आपको एक छोटा सा काम क्या है बताता हूं एक विपसाइट है excel-vva.com अब बतातों आपको कि यह मेरी विपसाइट नहीं है ना मैं इस विपसाइट का प्रमोशन कर रहा हूं बहुत साल पहले जब मैंने स्टड़ी शुरू किया था और यह दोजार साथ में यह विपसाइट मुझे काफी ज़्यादा helpful लगा तो उस समय इंटरनेट पे गुगल पर उतना content होते नहीं थे कि यूटूब अतना famous हुआ नहीं था और यूटूब पर content मिलते भी नहीं उस case में यह विपसाइट काफी ज़्यादा helpful हुआ था और आज भी विपसाइट बहुत ज़्यादा इसमें पिक्टर के साथ इमेजिस के साथ आपको समझने में आसानी होती है आप इस विपसाइट को अच्छे से पर सकते नहीं तो इसकी लिंक में आप लोगों को बहिज देता हुआ है एक्सल-vva.com तो आप तसल्ली से इस विपसाइट को अच्छे से पढ़िए ठीक है और फिकर जो है हम इससे आपके स्फूरू करें तो करने बात करेंगे रिकॉर्डिंग माइक तुप्र अग्र करता है उसकी किस तरह से हमां मैं सहयोग से रइगा वह सारी चीजिया आम आप बतातों है एके?